हेलो दोस्तों, welcome to my channel e-Duniya Knowledge। मैं भानुप्रिया। आज हम लोग प्रीवियस ईयर से संबंधित 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिसमें मैंने ऑलरेडी 50 क्वेश्चन डिस्कस कर दिया है और अब अगला जो 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और इसमें ये देखेंगे कि विभिन्न एग्ज़ामों में, चाहे स्टेट का, चाहे राजस्थान हो, हिमाचल हो या यूपी से संबंधित पॉलिटिकल साइंस से जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं, टीजीटी, पीजीटी, GIC या जी, GDC से संबंधित कितने जो क्वेश्चन किस टाइप के पूछे गए हैं उसको हम लोग देख रहे हैं। तो और इससे आपको आइडिया भी लगेगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और आप क्वेश्चंस को वो यहाँ पे जैसे क्वेश्चन सामने आता है आप पॉज करके आप खुद भी अटेम्प्ट करके देख सकते हैं कि कितना क्वेश्चन आपका सही हुआ, कितना गलत हुआ। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं कि राज्य की सर्वोच्चता का समर्थन किसने किया है। तो ऑप्शंस आपके दिए हैं रूसो, मैकियावेली, मार्क्स, गांधी। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा मैकियावेली। और यहाँ पे बताते चाहिए कि सर्वप्रथम मैकियावेली ने ही राज्य की परिभाषा दिया था। मैकियावेली ने मतलब अरस्तु की भांति उन्होंने माना भी था कि राज्य को सर्वोच्च संस्था माना था, तो इसीलिए राज्य की सर्वोच्चता का समर्थन किसने किया है? मैकियावेली ने किया है। नेक्स्ट है, सख्त की अवधारणा सर्वप्रथम किसने दी है? ऑप्शंस हैं आपके Machiavelli, Karl Marx, Lasswell, Baker. तो सही आंसर आपका हो जाएगा मैकियावेली। यहाँ पे ये भी बताया कि जो आधुनिक युग में शक्ति की अवधारणा का प्रतिपादन मैकियावेली ने किया था और सर्वप्रथम मैकियावेली ने ही राज्य को भी परिभाषित किया था अपनी पुस्तक the Prince में। क्वेश्चन 53, किसने कहा कि शक्ति शक्ति एक विशेष प्रकार का प्रभाव है जिसके न पालन करने पर घोर हानियां उठानी पड़ती है? ऑप्शंस हैं Lasswell, Max Weber, Hartmann, Robert Dahl. तो सही आंसर आपका हो जाएगा रॉबर्ट डहल। नेक्स्ट, राज्य शब्द की शब्द का पहली बार प्रयोग किसने किया है? ऑप्शंस आपके हैं प्लेटो, अरस्तु, मैकियावेली, हॉब्स। तो सही आंसर है मैकियावेली। इसको तो हम बहुत बार बता चुके हैं। मैकियावेली ने अपनी जो पुस्तक है the Prince, उसको इंग्लिश में the state कहा जाता है, उसमें राज्य शब्द का आधुनिक युग में राज्य शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया है। नेक्स्ट है, फिफ्टी फाइव, निम्न में से कौन सी एक पुस्तक मैकियावेली के विचार को पूर्णतः पूर्ण स्पष्ट करती है? ऑप्शंस हैं आपके Art of War, the Discourses on Livy, the Prince, उपयुक्त सभी। तो सही आंसर आपका हो जाएगा उपयुक्त सभी। यहाँ पे बता दीजिए ये मैकियावेली के जो ग्रंथ हैं, मतलब ये जो यह विचार नहीं एक तरह से ग्रंथ हैं, इसकी कई रचनाएं संकलित हैं। जैसे कि इसमें दिया है द आर्ट ऑफ वार हो गया, the the Discourses on Livy, the Prince. तो इस सब में उन्होंने क्या है कि जो द आर्ट ऑफ वार है उसमें उन्होंने युद्ध नीति का वर्णन किया है। मतलब कि उसमें कहा है कि नागरिक सेना का निर्माण का समर्थन किया है। और जो the Discourses on Livy, the Discourses on Livy में उन्होंने जो है राज्य की प्रकृति उसके स्वरूप का स्पष्ट किया है और बताया है कि कैसा होना चाहिए राज्य का स्वरूप। और यहाँ तक कि उन्होंने लोकतंत्र स्वतंत्रता का भी उल्लेख द डिस्कोर्सेज ऑन लिवी में किया है। और द प्रिंस में शासन कला का वर्णन किया है कि शासन मतलब कैसा होना चाहिए, जैसे शक्तिशाली राजा का वर्णन किया है मतलब इसमें द शासन कला में। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन फिफ्टी सिक्स, मैकियावेली के अनुसार राज्य उच्च संघ है जिसमें जनता को राज्य के प्रति पूर्ण समर्पण कर देना चाहिए। राज्य कृत्रिम निर्माण है, राज्य विभिन्न संघों में से एक संघ है। डी, ए और बी दोनों है। तो सही आंसर आपका हो जाएगा डी, ए और बी दोनों है। राज्य जो है पहला जो है राज्य उच्च संघ और जिस जिसमें जनता को राज्य के प्रति पूर्ण समर्पण कर देना चाहिए, ये भी सही है। राज्य कृत्रिम निर्माण है, ये भी सही है। सी जो है गलत है। राज्य के संदर्भ में मैकियावेली ने राज्य को मतलब कृत्रिम संस कृत्रिम निर्माण माना है। उसका मानना था कि इतिहास में एक एक भी एक भी एक भी ऐसा समय था, एक ऐसा समय था जब राज्य नहीं था। उसका मानना था कि जो मतलब इतिहास में एक ऐसा समय था जब राज्य नहीं था, मनुष्य क्या था, उसका स्वभाव जो अच्छा नहीं था। उसने हॉब्स की तरह मनुष्य के स्वभाव का भी वर्णन किया, जो हम पीछे ऑलरेडी आपको बता भी चुके हैं। और उसने माना कि राज्य का उदय जब मनुष्य के दुष्ट स्वभाव के कारण, बुरे स्वभाव के कारण ही राज्य का उदय हुआ और इसीलिए जो राज्य अस्तित्व में आया भी। और राज्य अस्तित्व में क्यों आया? क्योंकि मनुष्य सबसे अधिक सुरक्षा चाहता है और सुरक्षा तभी उसको मिल सकती है या उस तभी मिलती है जब वह मनुष्य के साथ जो है पूर्ण समर्पण करते हैं। जो राज्य है, जब राज्य जो है मनुष्य के साथ कोऑपरेट करके रहे तभी जो है उसको सुरक्षा मिल सकती है। तो इसीलिए जैसे मनुष्य जो है सुरक्षा चाहता था, इसीलिए राज्य का उत्पत्ति हुआ या राज्य का जन्म हुआ। नेक्स्ट है क्वेश्चन 57, किस विचारक ने आधुनिक काल में राज्य शब्द का प्रयोग किया है? ऑप्शंस हैं आपके प्लेटो, बोंदा, मैकियावेली, हॉब्स। तो सही आंसर है आपका मैकियावेली। नेक्स्ट है, अरस्तु की उपेक्षा करने वाला पहला आधुनिक विचारक कौन है? ऑप्शन है आपके हॉब्स, लॉक, रूसो, मैकियावेली। तो सही आंसर जो है हॉब्स है। हॉब्स के बारे में आपको बता दें, यह जो है इसने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थियरी के लिए बहुत फेमस है और ये एक अंग्रेज दार्शनिक विचारक था। इसने लेवियाथन नामक एक प्रसिद्ध पुस्तक लिखी थी जिसके लिए यह प्रसिद्ध है। और हॉब्स जो है पहला जो आधुनिक विचारक था जिसने अरस्तु और प्लेटो के जो परिवार संबंधी दृष्टिकोण थे या विचार थे या जो उन्होंने अपना थॉट दिया था उस पर असहमति व्यक्त किया था। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन 59 कि मैकियावेली समर्थक था अभिजात तंत्र, राजतंत्र, लोकतंत्र, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हो जाएगा आपका इनमें से कोई नहीं। यहाँ पे बताते हैं जो मैकियावेली था ना, वह मतलब उसका मानना था कि कोई भी एक प्रकार का शासन जो है सब सभी परिस्थितियों के लिए श्रेष्ठ नहीं मानता था। तो उसका मानना था कुछ परिस्थितियों में राजतंत्र श्रेष्ठ है और कुछ परिस्थितियों में गणतंत्र श्रेष्ठ है। तो यहाँ पे बताते चले कि आपको जो राजतंत्र जो मैकियावेली है, राजतंत्र का वर्णन जो है अपनी पुस्तक द प्रिंस में किया है और गणतंत्र का वर्णन जो है उसने इसका वर्णन गणतंत्री राज्य का समर्थन करते हुए उसका वर्णन जो है अपनी पुस्तक डिस्कोर्सेज में किया है। और मैकियावेली ने व्यवहारिक रूप में ना निरंकुश राजतंत्र को सर्वश्रेष्ठ शासन प्रणाली माना था और जो असैद्धांतिक रूप से अगर कहें तो उसने गणतंत्र जो सर्वश्रेष्ठ शासन प्रणाली को माना था तथा गणतांत्रिक जो सुरक्षा, गणतांत्रिक शासन की जो सुरक्षा को बेहतर माना था। उसने स्पेसिफिक किसी भी मतलब या सिस्टम को या शासन को मतलब समर्थन नहीं किया था। तो इस प्रकार से इसका आंसर जो है डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राजा शेर की तरह साहसी और लोमड़ी की तरह चालाक होना चाहिए, कथन किसका है? तो ऑप्शंस आपके हैं मैकियावेली, प्लेटो, अरस्तु, जे एस मिल। तो सही आंसर आपका हो जाएगा मैकियावेली। ये ऑलरेडी हम पीछे कोट बता भी चुके हैं आपको। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्सटी वन, यह विश्वास था कि व्यक्ति अपने पिता की मृत्यु को भूल सकता है परंतु उसकी संपत्ति की हानि को नहीं भूल सकता है। यह कथन किसका है? तो ऑप्शंस आपके दिए हैं मैकियावेली, बोंदा, हॉब, लॉक। तो सही आंसर आपका हो जाएगा मैकियावेली। नेक्स्ट है, किसने राज्य का इस प्रकार वर्णन किया है कि संपूर्ण कि यह संपूर्ण विज्ञान में साझेदारी और संपूर्ण कला में साझेदारी, प्रत्येक गुण और सभी संपूर्णता में साझेदारी है। ऑप्शंस आपके एडमंड बर्क, अरस्तु, मैकाइवर, मार्गन। तो सही आंसर है आपका एडमंड बर्क। नेक्स्ट है आपका, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? पहला है अभिजात सिद्धांत पैरेटो, अनुदारवादी सिद्धांत वर्क, उदारवादी सिद्धांत प्लेटो, सामाजिक प्रसंविदा सिद्धांत रूसो। तो आपका पहला सही है, अभिजात सिद्धांत जो है वर्क पैरेटो का है, अनुदारवादी सिद्धांत वर्क का है, उदारवादी सिद्धांत नहीं, यहाँ पे आदर्शवादी अगर रहता तो प्लेटो सही होता है। तो प्लेटो जो है एक आदर्शवादी विचारक हैं। और सामाजिक प्रसंविदा का सिद्धांत रूसो का है। रूसो के अलावा हॉब्स और लॉक ने यह विचार दिए हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन सिक्सटी फोर, प्लेटो के प्लेटो को राज्य के आदर्शवादी सिद्धांत का जनक क्योंकि ऑप्शन है उसने नगर राज्य के आदर्श आदर्शों को बताया है, उसका सिद्धांत मनुष्य की प्रकृति क्या है पर आधारित न होकर क्या होनी चाहिए पर है, और वास्तविकता तथा मूल्य के बीच दोहरी व्यवस्था को स्वीकार किया है और उसने अपने सिद्धांत को अच्छाई के विचार पर आधारित किया है। तो सही आंसर आपका हो जाएगा डी, कि उसने अपने राजनीति अपने सिद्धांत को अच्छाई के विचार पर आधारित किया है। तो प्लेटो को आदर्शवादी विचारक या आदर्शवादी सिद्धांत का जनक इसीलिए कहा जाता है क्योंकि उसने अपने विचार जो अच्छाई के विचार, अपने सिद्धांत जो है अच्छाई के विचार पर आधारित किया है। और जो प्लेटो था तो अपने तत्कालीन समय में जो नगर राज्य यानी स्टेट की बात, उसको बुराइयों को मतलब देखते हुए उसने समाधान के लिए मतलब अच्छे गुण को राज, दार्शनिक राज, राज्य का समर्थन किया कि राजा में दार्शनिक राजा होना चाहिए और उसने नगर राज्य की बुराइयों को समाप्त हो सके इसका समर्थन किया है। तो ये जो अच्छाई के विचार पर आधारित है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो पहला जो है सकारात्मक सिद्धांत स्वतंत्रता हीगल, सुख और दुख का गणक बेंथम, वैज्ञानिक व्यक्तिवाद स्पेंसर, लोकतांत्रिक केंद्रीयतावाद एंजिल्स।
देखिए सुख और दुख का अगर बेंथम एक तो एकदम सही है, वैज्ञानिक अगर व्यक्तिवाद जो स्पेंसर ये भी सही है, सकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थन जो हीगल किया ये भी सही है, लोकतांत्रिक केंद्रीकरण एंजल्स का नहीं है, यह जो कर, मतलब विचार है यह लेनिन का है। नेक्स्ट है रिपब्लिक केवल राजनीति पर लिखी गई पुस्तक मात्र ही नहीं वरन शिक्षा पर लिखी गई एक ऐसी उत्कृष्ट रचना है जो इससे पहले कभी नहीं लिखी जा सकती सकी। यह कथन किसका है? ऑप्शन है आपके रूसो, बार्कर, कैटलिन, फास्टर। तो सही आंसर है आपका रूसो। रूसो ने ही मतलब प्लेटो की शिक्षा संबंधी जो पद्धति है वह इतना ज़्यादा प्रभावित हुआ कि उसने यह कह दिया कि रिपब्लिक जो है शिक्षा पर लिखी गई सर्वश्रेष्ठ पुस्तक बोल बताया। नेक्स्ट है आपका प्लेटो ने इनमें से किस विचार का समर्थन किया है? साम्राज्यवाद का, नगर राज्यों के विनाश का, अभिभावक वर्ग द्वारा उत्पादक वर्ग की महिलाओं के शोषण का, पत्नियों और संपत्ति के साम्यवाद का। तो सही आंसर आपका हो जाएगा पत्नियों और संपत्ति के साम्यवाद का। यहाँ पे जैसे बताते चले जो प्लेटो ने जो है साम्यवादी योजना के दो भाग बताए थे, जिसमें एक था कि संपत्ति का साम्यवाद, तो दूसरा क्या था परिवार और स्त्रियों का साम्यवाद के रूप में विभाजित किया था। तो इस प्रकार से इसका आंसर जो है पत्नियों और संपत्ति के साम्यवाद का हो जाएगा। और प्लेटो का मानना था कि जो अभिभावक वर्ग है, यानी अभिभावक वर्ग में उसने क्या सा, शासक और सैनिक वर्ग के समूहों सामूहिक रूप को ही उसने अभिभावक वर्ग माना था प्लेटो ने। तो प्लेटो का मानना था यदि अभिभावक वर्ग के पास परिवार और संपत्ति होगी तो वह क्या होगा, अपने कर्तव्यों से विचलित हो जाएगा और आदर्श राज्य का निर्माण नहीं हो पाएगा, आदर्श राज्य का विनाश हो जाएगा। तो ऐसा प्लेटो ने माना था। इसीलिए उन्होंने कहा था कि जो शासक वर्ग या सैनिक वर्ग होगा उसके पास परिवार और संपत्ति नहीं होगी। तो इस प्रकार से प्ले प्लेटो ने जो है पत्नियों और संपत्ति के साम्य का साम्यवाद का समर्थन किया है। नेक्स्ट है आपका कि पत्नियों और संपत्ति के साम्यवादी सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? ऑप्शन है मार्क्स, अरस्तु, लॉक, प्लेटो। तो सही आंसर आपका हो जाएगा प्लेटो। नेक्स्ट है, एक ही क्वेश्चन को देखिए घुमा फिरा को, वहाँ पे पूछ दिया किसका समर्थन करता है, यहाँ पे पूछा किस सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है। नेक्स्ट है वीबीओ के साम्यवाद की वकालत किसने की थी? तो ऑप्शन है Plato, Aristotle, Socrates, Karl Marx. तो सही आंसर है आपका प्लेटो हो जाएगा।
नेक्स्ट है, प्लेटो ने किस साम्यवाद में विश्वास किया? संपत्ति, पत्नियां, ए एंड बी, उक्त में से कोई नहीं। तो सही आंसर ए एंड बी हो जाएगा। प्लेटो के आदर्श राज्य की विशेषता निम्न में से कौन सी नहीं है? ऑप्शन है आपके कि दार्शनिक का शासन, अभिभावक वर्ग के लिए संपत्ति एवं परिवार का साम्यवाद, नर नारी के समान अधिकार और पुरुष प्रधान परिवार। तो सही आंसर आपका हो जाएगा इसमें पुरुष प्रधान परिवार का जो है वह इस विशेषता नहीं मानता है। नेक्स्ट है आपका, प्लेटो के राजनीतिक चिंतन में बीज निहित है उपयोगितावाद का, समाजवाद का, फांसीवाद का, उक्त सभी। तो सही आंसर आपका हो जाएगा उक्त सभी। इन सभी धारणाओं का या इन सभी चिंतन का जो समावेश है प्लेटो का जो ग्रंथ है रिपब्लिक में मिलता है। नेक्स्ट है आपका, राज्य ओक या चट्टान से उत्पन्न नहीं होता वरन उसमें निवास करने वाले व्यक्तियों के चरित्र से उत्पन्न होता है, यह किसने कहा है? ऑप्शन है आपके जवाहरलाल नेहरू, एम के गांधी, अरस्तु, प्लेटो। तो सही आंसर आपका प्लेटो। और यहाँ पे आपको बताते थे जो राज्य संबंधी विचार दिया है प्लेटो अपनी पुस्तक द रिपब्लिका में आदर्श राज्य की व्याख्या करता है और उसने किसी वास्तविक राज्य की नहीं की है, यह एक काल्पनिक है। और उसी के संदर्भ में कहता है कि राज्य का निर्माण ओक के वृक्ष से नहीं बल्कि व्यक्ति के चरित्र से होता है। और यहाँ पे बताते चले आपको जो राज्य की प्रकृति है, प्लेटो ने आंगिक, जैविक या सावी है प्लेटो के राज्य की प्रकृति जो है। व्यक्ति की अपेक्षा प्लेटो ने जो है राज्य को प्राथमिकता दी है। तो जो न्याय, यहाँ पे ये भी देखिए, जो न्याय का सिद्धांत है प्लेटो के चिंतन का महत्वपूर्ण अंग है। अब बार्कर ने जो है कि प्लेटो का समर्थन करते हुए न्याय प्लेटो के विचार का मूल आधार बताया और कहा कि जो रिपब्लिका में राज्य के सिद्धांत की पराकाष्ठा न्याय के सिद्धांत में है, ऐसा बार्कर मानता है। और बार्कर ने यह भी कहा कि न्याय वह सूत्र है जो समाज को बांधे रखता है। इसी के संदर्भ में यह कोट प्लेटो ने न्याय के सिद्धांत के संदर्भ में कह सकते हैं राज्य के विचार में प्रस्तुत किया है। और प्लेटो जो है राज्य को एक प्राकृतिक संस्था भी मानता है। और प्लेटो ने यह भी कहा है कि राज्य जो है विकास का परिणाम है, यह स्वाभाविक संस्था है। नेक्स्ट है आपका सेवेंटी फोर, निम्न में से किसने प्लेटो को मुक्त समाज का शत्रु घोषित किया है? ऑप्शन है आपके Leo Strauss, Berlin, Hannah Arendt, Karl Popper. तो सही आंसर आपका हो जाएगा कार्ल पॉपर। कार्ल पॉपर के अलावा हीगल, मार्क्स, जो सॉरी कार्ल पॉपर ने जो है प्लेटो के अलावा हीगल और मार्क्स को मुक्त समाज का शत्रु भी कहा था। यानी अगर मतलब मान लीजिए पूछ दे कि प्लेटो के अलावा कार्ल पॉपर ने किसे मुक्त समाज का शत्रु कहा है, तो वह है हीगल और मार्क्स को भी कहा है। और यह जो अपना विचार जो है मैं कार्ल पॉपर ने अपनी पुस्तक the open society and its enemies में दिया है। और कार्ल पॉपर ने यह भी कहा कि प्लेटो का जो दर्शन है सत्तावादी और सर्वाधिवा सर्वाधिकारवादी है, क्योंकि उसमें संरक्षक वर्ग के शासन में मिथकों के आधार पर सुरक्षित रखने का सुझाव दिया है। विशिष्ट वर्ग को पूर्ण सत्ता प्रदान करके सामाजिक वर्ग को रोकने की कोशिश की है। तो इसी के इसीलिए कार्ल पॉपर ने प्लेटो को मुक्त समाज का शत्रु कहा है या घोषित किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवेंटी फाइव, जब तक दार्शनिक राजा नहीं होंगे या विश्व के राजा दर्शन की भावना से प्रेरित नहीं होंगे तब तक राज्य को उनकी बुराइयों से कभी मुक्ति नहीं प्राप्त नहीं होगी। यह कथन है। ऑप्शन है आपके प्लेटो, अरस्तु, सेबाइन, डनिंग। तो सही आंसर आपका हो जाएगा प्लेटो। प्लेटो ने जो है राज्य में न्याय के आदर्श को स्थापित करते हुए दार्शनिक राजा को शास, शासन के आवश्यक के लिए आवश्यक माना और इसी के संदर्भ में यह परिभाषा प्लेटो ने दिया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स, विचारक निम्न को सही सुमेलित कीजिए। ऑप्शन विचारक और कथन है। मैकियावेली, तो मैकियावेली ने क्या कहा था कि व्यक्ति को छल कपट जानने के लिए, यहाँ व्यक्ति दिया, यहाँ पे रा, राजा होना चाहिए। व्यक्ति को छल कपट जानने के लिए लोमड़ी और भेड़ियों को डराने के लिए शेर होना चाहिए। तो यह जो है मैकियावेली का हो जाएगा तीसरा। मिल, मिल जो है, है अपने ऊपर अपने मस्तिष्क तथा शरीर पर संप्रभु होता है। तो मिल का स्टेटमेंट ये है। ग्रीन, ग्रीन ने जो है इच्छा न की शक्ति राज्य का आधार है। बेंथम ने कहा कि पुष्पिन उतना ही अच्छा है जितना कि कविता। तो इस तरह अगर देखें तो आपका आंसर जो है ये हो जाएगा। नेक्स्ट है सेवेंटी सेवन, इसमें भी आपको मिलान ही करना है, ऑप्शंस नहीं दिखाई दे पा रहा है, लेकिन देखते हैं कि कौन सूची वन को सूची टू से मिलाना है। तलवार के बिना प्रसंविदा मात्र जो है शब्द है। तो यह कथन किसका है? हॉब्स का है। व्यक्ति को स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जा सकता है, यह कथन जो है रूसो का है। उच्चतर शक्ति केवल डाकुओं का झुंड बना सकती है, राज्य नहीं। क्या है? वह जो है बोंदा का कथन है। राज्य का कार्य व्यक्ति में आत्मनिर्भरता की भावना को नष्ट करता है और उसके उत्तरदायित्व को कमजोर करता है तथा उसके चरित्र को कुंठित करता है। तो यह जो है कथन मिल का है। तो इस प्रकार से आपका आंसर जो हो जाएगा वह ए हो जाएगा। नेक्स्ट है सूची की अवधारणा, सूची वन में अवधारणाएं हैं और विचारक हैं। दास राज्य का दार्शनिक सिद्धांत, दार्शनिक सिद्धांत किसका है? बुसांके का है। राज्य और विधि का सामान्य सिद्धांत ये जो है केल्सन का है। दार्शनिक उग्रवाद ये जो है बेंथम से संबंधित है। और नागरिक सद्गुणों की अभिवृद्धि की पूर्व दशा के रूप में गणतंत्रवाद, तो यह जो है आपका हो जाएगा मैकियावेली। तो इस तरह से आपका आंसर जो है वह ए हो जाएगा। सब नेक्स्ट है आपका सबसे निष्कृष्ट राज्य भी सबसे उत्कृष्ट अराजकता से अराजकता से अच्छा है, यह मत किसने व्यक्त किया है? तो हीगल, रूसो, लॉक, हॉब्स। तो सही आंसर आपका हॉब्स हो जाएगा। नेक्स्ट है राज्य के स्वरूप के बारे में निम्नलिखित में से कौन सही है? तो राज्य अपने में एक साध्य है, राज्य साध्य का एक साधन है, राज्य साधन और साध्य दोनों है, राज्य न साधन है न साध्य है। तो इसका आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 81, राज्य साधन है साध्य नहीं, यह सिद्धांत है उदारवाद का, व्यक्तिवाद का, फांसीवाद का या वैज्ञानिक समाजवाद का? तो सही आंसर आपका हो जाएगा उदारवाद। नेक्स्ट है राज्य सॉरी एक आधुनिक राज्य संविधान के बिना राज्य नहीं अपितु अराजकता का शासन है, यह कथन किसका है? ऑप्शन है लॉर्ड ब्राइस, एवी डायसी, जेलिनेक, जी जीवी शाह। तो सही आंसर आपका हो जाएगा जेलिनेक।
नेक्स्ट है, देखिए जहाँ ज़रूरत है वहाँ मतलब थोड़ा डिटेल DISCUSSION कर दे रहे हैं, अदरवाइज़ video बहुत लंबा हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि फिर भी हम डिटेल ज़्यादा डिस्कस करें या मतलब कोई और सुझाव है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कि सूची वन को कथन और सूची टू में विचारक का नाम दिया, उसको मिलान करना है। तो मैं ही मैं राज्य हूँ, यह कथन जो है लुई सोलहवें का है, सॉरी लुई चौदहवें का है, यहाँ पे सोलहवें नहीं होगा, लुई चौदहवें होगा। राज्य व्यक्ति से पहले है, यह कथन जो है अरस्तु का है। राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है, यह हीगल का है। यह तो बहुत बार डिस्कस हो गया, आपको याद भी हो गया होगा। राज्य व्यक्ति का बृहद रूप है, प्लेटो का कथन है। तो इस प्रकार से आंसर जो है ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने कहा कि राज्य व्यक्ति का बृहद रूप है? ऑप्शन है प्लेटो, सुकरात, अरस्तु, थॉमस, सेंट थॉमस एक्विनास। सही आंसर है प्लेटो। नेक्स्ट है, कौन यह मानता है कि राज्य व्यक्ति से पूर्व है? ऑप्शन है प्लेटो, अरस्तु, थॉमस एक्विनास, मैकियावेली। तो सही आंसर आपका अरस्तु हो जाएगा। नेक्स्ट है, सरकारों को सुव्यवस्थित वर्गीकरण सबसे पहले प्रतिपादित किया था। ऑप्शन आपके हैं मैकियावेली ने, प्लेटो ने, अरस्तु ने, मॉन्टेस्क्यू ने। तो सही आंसर जो है अरस्तु हो जाएगा। यहाँ पे ये बता दें चलें कि सर्वप्रथम शासकों की संख्या और उसके शासन के क्या उद्देश्य होंगे, इसके आधार पर सरकारों का वर्गीकरण किया था। जिस जैसे कि उस उन्होंने बताया था प्लेट अरस्तु ने कि शासकों की संख्या, जैसे एक व्यक्ति का शासन है तो उसका जो सामान्य रूप होगा वो राजतंत्र होगा। अगर कुछ व्यक्तियों का शासन है तो कुलीन तंत्र हो जाएगा, और बहुत से व्यक्तियों का शासन है तो मध्य तंत्र या लोकतंत्र कह सकते हैं। उन्होंने इस, इस तरह से सरकारों का वर्गीकरण किया था। नेक्स्ट है, निम्न में से किसको अरस्तु ने सरकार के विकृत रूप के संदर्भ में वर्गीकृत किया है? ऑप्शन है लोकतंत्र, कुलीन तंत्र, निरंकुश तंत्र, उपयुक्त सभी। तो सही आंसर आपका हो जाएगा उपयुक्त सभी। आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, अरस्तु ने राज्य और संविधानों का वर्गीकरण किस प्रकार किया है? ऑप्शन है आपका निर-, पहला जो ऑप्शन है निर्मित और पारंपरिक रचना के आधार पर, शासकों की संग-, सेकंड है शासकों की संख्या और शासन की गुणवत्ता के आधार पर, नेक्स्ट है धार्मिक प्रभाव के आधार पर, आर्थिक प्रभुत्व के आधार पर। आपका सही आंसर हो जाएगा शासकों की संख्या और शासन की गुणवत्ता के आधार पर। तो आंसर जो है बी होगा।
यहाँ पे आपको ये भी बताएं जो अरस्तु ने राज्य और संविधान का वर्गीकरण कर जो है शासकों की संख्या और शासन गुणवत्ता के आधार पर किया और जो राज्य का उद्देश्य सार्वजनिक हित को माना, इसीलिए उन्होंने जो है राज्य एवं संविधान का जो वर्गीकरण शासकों की संख्या और उसकी शासन की गुणवत्ता के आधार पर। अरस्तु ने जो प्लेटो के द्वारा जो स्टेटमेंट उनकी बुक में किए गए राज्यों के वर्गीकरण को ही अपना अपने अध्ययन का जो है आज ये राज्य और शासन के वर्गीकरण के अध्ययन का आधार बनाया था। नेक्स्ट है राज्यों का वर्गीकरण सर्वप्रथम किसने किया है? तो ऑप्शन है आपके अरस्तु, मार्क्स, लॉक, ग्रीन। तो सही आंसर है अरस्तु। नेक्स्ट है अरस्तु के अनुसार राज्य का अस्तित्व दैवी इच्छा का परिणाम है, बल व भय का परिणाम है, केवल राजनीतिक और धार्मिक संयोग है और विकास का परिणाम है। तो सही आंसर आपका हो जाएगा विकास का परिणाम है। यहाँ पे आपको बता दें कि जो अरस्तु ने जो है राज्य का अस्तित्व विकास का परिणाम इसलिए माना है क्योंकि उनका मानना था कि राज्य का निर्माण व्यक्ति और व्यक्ति के समूह के सोच समझ कर नहीं बल्कि एक यह कृत्रिम संस्था माना था, इसीलिए जो राज्य का अस्तित्व है वो विकास का परिणाम माना और जिसका जो है राज्य का जन्म जो है विकास के कारण हुआ है और यह जो एक स्वाभाविक संस्था कह सकते हैं या कृत्रिम संस्था है और जिसका उद्देश्य क्या है कि या उसका कार्य है कि नैतिक और या सभी संस्थाओं में श्रेष्ठ माना है, श्रेष्ठ मतलब बनाना है। और अरस्तु ने अपने जो उनकी पुस्तक है पॉलिटिक्स में आदर्श राज्य की स्थापना की बात कही है और यथार्थ का विश्लेषण एक साथ करके उन्होंने नवीन विज्ञान को भी जन्म दिया है। और अरस्तु जो की पुस्तक के इसके अलावा जो पॉलिटिक्स और द कॉन्स्टिट्यूशन में उन्होंने राजनीति विज्ञान, राजनीति, राजनीति विज्ञान के जो विषय के दो ग्रंथ बताए गए हैं। राजनीतिक विज्ञान के अगर विषय में दो महत्वपूर्ण ग्रंथ की बात अरस्तु की जो पुस्तक है पॉलिटिक्स और द कॉन्स्टिट्यूशन को माना जाता है। नेक्स्ट है आपका 91, सॉरी, अरस्तु के अनुसार राज्य एक दैवीय संस्था है, कृत्रिम संस्था है, शक्ति की उपज है और एक प्राकृतिक संस्था है। तो सही आंसर है एक प्राकृतिक संस्था है। नेक्स्ट है अरिस्टोटल के अनुसार राज्य एक ईश्वरीय संस्था है, एक कृत्रिम सृष्टि है या राज्य की राज्य बल की सृष्टि है या राज्य एक स्वाभाविक संस्था है। तो यह आंसर डी हो जाएगा, राज्य एक स्वाभाविक संस्था है।
नेक्स्ट है अरस्तु के अनुसार राज्य है परिवार का व्यापक रूप, नैतिक और प्राकृतिक संस्था, जनता के मध्य समझौते का परिणाम, शासक, जनता और शासक के बीच समझौते का परिणाम। तो सही आंसर आपका नैतिक और प्राकृतिक संस्था है। आदमी एक सामाजिक प्राणी है, ऐसा किसने कहा है? ऑप्शन है एरिस्टोटल, प्लेटो, रूसो, लास्की। तो सही आंसर हो जाएगा आपका एरिस्ट सॉरी हाँ एरिस्टोटल। इसने जो है राज्य को प्रकृति की देन मानते हुए मनुष्य को जो है या मनुष्य को सामाजिक प्राणी कहा है। नेक्स्ट है 96, मैं ही राज्य हूँ, यह घोषणा निम्नलिखित में से किसने की थी? ऑप्शन है जेम्स प्रथम, रॉबर्ट फिल्मर, लुई चौदहवां, पोप प्रथम। तो लुई चौदहवां सही आंसर हो जाएगा। यह जो है फ्रांस का जो सम्राट था वह मतलब कहता था कि मैं ही राज्य हूँ। और जो है अगर इसी प्रकार देखें तो इटली में मुसोलिनी और जर्मनी में जो हिटलर ने भी निरंकुश शासक का अपनाया हुआ अपने आप को ही सर्वश्रेष्ठ मानते थे, कह सकते हैं। नेक्स्ट है नाइन्टी सेवन, मैं ही राज्य हूँ, ऐसा किसने कहा? इंग्लैंड का जेम्स सेकंड, फ्रांस का नेपोलियन सेकंड, फ्रांस का लुई सोलहवां, जर्मनी का हिटलर। तो फ्रांस का लुई सोलहवां। नेक्स्ट है राज्य के आवश्यक तत्व हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन है आपके सात, पाँच, चार, तीन। तो सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे चार। यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि राज्य के चार आवश्यक तत्व कौन से हैं? जनसंख्या, भूभाग, सरकार, संप्रभुता, यही जो है राज्य के चार आवश्यक। नेक्स्ट है आपका राज्य का कार्य अच्छे जीवन की बाधाओं के मार्ग में बाधा पहुंचाना है, यह कथन है हीगल, बोसांके, कांट, ग्रीन। तो सही आंसर ग्रीन है। ग्रीन जो एक आदर्शवादी विचारक है और उसकी जो पुस्तक है lectures on the principle of political obligation, जिसे भाषणों का संकलन भी कहा जाता है, कहा जाता है और यह राजनीतिक विचारधारा के एक अमूल्य साहित्य भी माना जाता है। उसमें ग्रीन ने कहा कि राज्य का कार्य जो है अच्छे जीवन की बाधाओं में, अच्छे जीवन की बाधाओं के मार्ग में बाधा पहुंचाना है। इसका अर्थ यह है कि राज्य का उद्देश्य जो है जीवन स्तर को बेहतर स्तर प्रदान करना है, राज्य अपने आप में अंत नहीं है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से किसने राज्य के कार्य के संबंध में बाधाओं को बाधित किया है? उक्त का प्रयोग किया है। ऑप्शन है मिल, ग्रीन, हॉब्स, हीगल। तो सही आंसर आपका ग्रीन हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का फिफ्टी क्वेश्चन यानी अब टोटल हंड्रेड क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं। अगर आपका कोई सुझाव है या मतलब आप चाह रहे हैं कि मतलब इतना डिटेल में न बताएं या जो भी है तो आप कमेंट करके बताइए। Thank you so much आज के लिए। और अगर video आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करिए चैनल को। Thank you so much.